नमस्कार, आप सभी का इस नई वीडियो में स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ एवं मस्त होंगे। आप सभी के कहने से आज से मैंने ये क्लास स्टार्ट की है। यदि आप सभी का लगातार सपोर्ट एंड प्यार मिलता रहा तो ये क्लास आपको लगातार मेरे द्वारा मिलती रहेगी, वो भी शानदार क्वेश्चनों के साथ। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि UP BSc nursing Atal Bihari Vajpayee medical university के द्वारा जो सी एन ई टी का एग्जाम कराया जाता है उसमें नर्सिंग एप्टीट्यूड के भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जितना आप सभी के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और BIOLOGY पढ़ना जरूरी है, उतना ही जरूरी आपके लिए नर्सिंग एप्टीट्यूड भी है, क्योंकि इसके भी 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये 40 क्वेश्चन आपको सही करके भी आने हैं। तो चलिए आज से मैं स्टार्ट करती हूँ इन क्लासों को। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा जिससे आपको आगे की क्लासें लगातार मेरे द्वारा मिलती रहें। ये क्लास इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, ऐसे क्वेश्चन हैं जो बार बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखते हैं आज का क्वेश्चन नंबर 1 हमारा क्या है। और यहाँ पर आप सभी को मालूम है कि ये एग्जाम जो है वो इंग्लिश भाषा में केवल होता है और मैं प्रयास कर रही हूँ आप सभी के लिए कि ये एग्जाम जो है वो हिंदी भाषा में भी कराया जाए। ट्विटर कैंपेन में चला रही हूँ और लगातार मैं प्रयास करेंगे 5 से लेकर 6 महीने तक, लेकिन आप सभी का भी सपोर्ट चाहिए। जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं, जो टीचर्स हैं हमारे यूट्यूब पर पढ़ा रहे हैं, सभी टीचर से कहना चाहेंगे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिएगा जिससे बच्चों के हित में ये। और आप सभी से कहना चाहेंगे कि यदि आप और भी क्लास देखना चाहते हैं नर्सिंग एप्टीट्यूड की, तो क्लासें पहले से डली है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप उन सभी क्लास को एक बार जरूर देखिएगा यदि आप 2024 में Bsc Nursing का पेपर देने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन नंबर 1 हमारा क्या है। Vitamin A deficiency causes. Vitamin A की कमी से कौन कौन से रोग आपके हो सकते हैं? तो नाइट ब्लाइंडनेस आपको पता है, जीरोफिथैलेमिया ये भी होता है, बिटॉट स्पॉट ये भी आपका एक रोग होता है, शायद आपने न सुना हो, लेकिन ये भी रोग जो आपका है वो विटामिन ए की कमी से होता है। तो इसका अर्थ हुआ कि ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ये तीनों ही रोग आपके विटामिन ए की कमी से होते हैं। बिटॉट स्पॉट्स क्या होते हैं ये आपने ना सुना हो, और ऐसे भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बिटॉट स्पॉट किससे संबंधित है, ये रोग किससे संबंधित है, तो ये रोग आपका जो है वो आई से संबंधित है, यानी आंख से संबंधित है। तो देखते हैं हम यहाँ पर बिटॉट स्पॉट क्या होते हैं। बिटॉट स्पॉट्स आपको ये आंख में जो स्पॉट नजर आ रहे होंगे ये आपके, इनको बिटॉट स्पॉट्स कहा जाता है और ये आंख में होने वाला एक रोग है जो विटामिन ए की कमी से होता है। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 हमारा आ चुका है कि riboflavin is also known as, riboflavin is also known as vitamin B two, vitamin B one, B six या बी थर्टीन। तो यहाँ पर जो राइट आंसर आपका होगा वो vitamin B two. Vitamin B two का जो केमिकल नेम है केमिकल नेम जो आपका होता है वो क्या होता है? राइबोफ्लेविन। यदि यहीं पर आपसे पूछा जाए विटामिन बी वन का क्या होता है तो थायमीन होता है। क्या होता है? थायमीन। विटामिन बी वन का जो रासायनिक नाम है वो थायमीन है आपका। विटामिन बी सिक्स का आपको बताना होगा। विटामिन बी थर्टीन आपका होता नहीं है, विटामिन बी बारह होता है, इसका भी आपको बताना होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि विटामिन बी बारह और विटामिन बी सिक्स का केमिकल नेम क्या होता है। देखते हैं किसका आंसर सबसे पहले आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि विटामिन के एसेंशियल फॉर, विटामिन के जो है वो किसके लिए आवश्यक है? ब्लड विस्कोसिटी, ब्लड थिनिंग या आपका ब्लड क्लॉटिंग। तो आप सभी को पता है विटामिन के जो है वो ब्लड क्लॉटिंग के लिए आवश्यक है। यदि विटामिन के की कमी आपके शरीर में हो जाए तो रक्त का जो थक्का है वो नहीं बनता, यानी ब्लड जो है वो क्लॉट नहीं होता है। यहाँ पर राइट आंसर जो आपका होगा वो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। यहीं पर आपसे पूछा जाए कि विटामिन के का केमिकल नेम क्या होता है, विटामिन के का जो केमिकल नेम होता है वो नेफ्थोक्यूनॉन, नेफ्थोक्यूनॉन इसका केमिकल नेम होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, नेफ्थोक्यूनॉन। ठीक है, आगे देखती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा deficiency of vitamin D causes. Vitamin D की कमी से कौन सा रोग होता है? तो स्कर्वी या ओस्टोमलेशिया, पेलेग्रा या टिटेनी। तो देखो विटामिन डी की कमी से जो आपका रोग होता है उसे कहा जाता है ओस्टोमलेशिया, या कह सकते हो ये रोग जो आपका है वो वयस्क यानी कि एडल्ट में होता है। यही पूछा जाए बच्चों में कौन सा होता है तो वो आपका रिकेटिस होता है। बच्चों में सूखा रोग जिसे कहा जाता है विटामिन डी की कमी से रिकेटिस होता है, जबकि एडल्ट में पूछा जाए, वयस्क में पूछा जाए तो ओस्टियो ओस्टियोमलेशिया नाम का रोग होता है विटामिन डी की कमी से। विटामिन डी का स्रोत सबसे अच्छा पूछा जाए, विटामिन डी का सबसे अच्छा स्रोत क्या, सोर्स क्या है, तो वो आपका सूर्य। सूर्य का जो प्रकाश है वो विटामिन डी का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। वहीं बात की जाए स्कर्वी की, तो स्कर्वी जो आपका है वो विटामिन सी की कमी से होता है। पेलेग्रा की बात की जाए तो विटामिन थ्री की कमी से होता है, जिसका रासायनिक नाम है नियासिन। विटामिन बी थ्री का जो रासायनिक नाम है, केमिकल नेम है, वो नियासिन है, जिसकी कमी से पेलेग्रा रोग आपका होता है। तो राइट आंसर जो होगा आपका वो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, ओस्टियोमलेशिया, जो विटामिन डी की कमी से होता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Retinol is also known as, retinol को और किस नाम से और जाना जाता है? Vitamin B, vitamin D, A या ई। तो विटामिन बी तो आपका थायमीन है, विटामिन डी अभी बताया था मैंने आपका कमी से रोग रिकेटिस है, ओस्टियोमलेशिया है, लेकिन इसका जो केमिकल नेम है वो आपका कैल्सीफेरॉल है। क्या है आपका? कैल्सीफेरॉल इसका केमिकल नेम है। विटामिन ई का क्या होता है? तो टोकोफेरॉल। विटामिन ई को टोकोफेरॉल के नाम से भी जाना जाता है। अब बात करते हैं यहाँ पर राइट आंसर जो आपका होगा वो क्या होगा? Option number A, vitamin A को रेटिनॉल के नाम से भी जाना जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और आप ध्यान रखिएगा इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इन क्वेश्चन को तैयार करके जरूर जाइएगा। ऐसे क्वेश्चन है ये जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। आपको बायो में भी देखने को मिलेंगे, जो बायो का पोर्शन आता है, बायो में 40 क्वेश्चन जो आपसे पूछे जाते हैं, वहां पर भी आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो आप लगातार मेरे साथ बने रहना, वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना। बात करते हैं, ये भी क्वेश्चन वही है सेम, तो इसे हटाइए। क्वेश्चन है next, which of the follow is rich source of vitamin C. Vitamin C का सबसे अच्छा स्रोत किसे माना जाता है? सबसे ज्यादा विटामिन सी किसमें देखने को मिलती है? आंवला में, एप्पल में, गुआवा में या ऑरेंज में? तो देखो ऑरेंज में तो भी देखने को मिलती है, गुआवा में भी होती है, लेकिन यहाँ पर ये सबसे अच्छे स्रोत नहीं है, रिच सोर्स नहीं है आपके। रिच सोर्स यदि आपसे पूछा जाए तो आंवला आपको बताएंगे, क्या बताएंगे? आंवला। तो राइट आंसर जो हमारा होगा वो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मैक्रो न्यूट्रिएंट्स इन्वॉल्व, इनमें से कौन सा आपका मैक्रो है? मैक्रो पूछा गया आपसे, माइक्रो नहीं पूछा गया है। क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से जरूर देखें, क्वेश्चन को कम से कम दो बार पढ़िएगा तभी आप अच्छा कर सकते हैं, नहीं तो आप क्वेश्चन गलत करके भी एग्जाम में आ सकते हैं। एक क्वेश्चन को कम से कम दो बार आपको पढ़ना है वहां पर। तो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स जो आपका है वो प्रोटीन भी है, फैट भी है और कार्बोहाइड्रेट्स भी है, ये तीनों ही आपके मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं। तो राइट आंसर जो आपका होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑल, सभी। अब देखो प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत पूछा जाए आपसे तो सोयाबीन को माना जाता है। किसे माना जाता है? सोयाबीन को। फैट और कार्बोहाइड्रेट्स ये ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जिनसे हमें एनर्जी प्राप्त होती है, ऊर्जा प्राप्त होती है। पूछा जाए कि एनर्जी किससे प्राप्त होती है तो इन दोनों से होती है, लेकिन इसमें ज़्यादा किससे प्राप्त होती है तो वो फैट से, वसा से ज़्यादा ऊर्जा मुझे प्राप्त होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है हमारा, acid rain is a global effect of. Acid rain किस प्रकार हमारे ग्लोबल को प्रभावित करती है, इफेक्ट डालती है? नॉइज पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन या एयर पॉल्यूशन है या सॉइल। तो यहाँ पर जो राइट आंसर आपका होगा वो ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, एयर पॉल्यूशन। अब यहाँ पर होता क्या है, वायुमंडल में हमारे पता है आपको कि कुछ गैसें हैं जैसे एस ओ टू और साथ ही साथ आपका N two O nitrogen oxide और एस ओ टू यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड। ये क्या होता है, जब पानी बरसता है हमारे यहाँ पर तो एस ओ टू जो है वो एच टू ओ से क्रिया कर लेता है, तो यहाँ से जो यौगिक बन के तैयार होता है वो H two S O four, जिसे कहा जाता है सल्फर डाइऑक्साइड। और यहाँ पर जो एन ओ टू आपका है, N two O sorry N two O जो आपका होता है वो एच टू से एच टू ओ से जब क्रिया करता है तो ये यौगिक बनाता है एच एन ओ थ्री।
तो ये जो यौगिक जो है वो एक नए यौगिक बन गए और यही हमारे अम्ल वर्षा में सहायक है, जैसे सल्फ्यूरिक अम्ल कहा जाता है और एक को नाइट्रिक अम्ल कहा जाता है। पूछा जाता है कि एसिड रेन में कौन से यौगिक बन के तैयार होते हैं। एसओ टू जब जल से क्रिया करता है तब कौन सा यौगिक बनता है, एन टू ओ जब जल से क्रिया करता है हमारे वायुमंडल में तो कौन सा यौगिक बनता है, तो ये एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर। और यही हमारे ताजमहल के रंग को भी बदल रहे हैं। ताजमहल का जो भद्दा कलर हो गया है, पीला कलर हो गया, वो इसी की वजह से हो गया, एसिड रेन की वजह से, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। तो राइट आंसर होगा एयर पॉल्यूशन, एक प्रकार का वायु प्रदूषण है ये, वायु प्रदूषण की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, diabetes is a caused due to lack of. Diabetes जो रोग है आपका, जिसे मधुमेह रोग कहा जाता है या जिसे शुगर भी कह सकते हैं आप, ये किसकी कमी से होता है? तो शुगर, इंसुलिन, कैल्शियम या आयरन। तो यहाँ राइट आंसर जो आपका होगा वो इंसुलिन। इंसुलिन हार्मोन की कमी से डायबिटीज रोग होता है, जिसका पूरा नाम है डायबिटीज मेलाइटिस। डायबिटीज मेलाइटिस पूरा नाम है इसका। इंसुलिन हार्मोन की कमी से होता है। ये इंसुलिन हार्मोन अग्नाशय यानी पेनक्रियाज की, पेनक्रियाज में पाई जाने वाली जो बीटा कोशिकाएं होती है वहां से ही आपका इंसुलिन नाम का एक हार्मोन स्रावित होता है, जिसकी कमी यदि हो जाए तो हमें डायबिटीज रोग हो जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन, इंसुलिन। याद करते जाना और नोट भी करते जाना, कॉपी पर इनको रिवाइज भी आपको आगे चल के करना है, ठीक है। जैसे ही आपका एग्जाम एक महीने रह जाता है तो उस टाइम आपको ये सभी वीडियोस रिवाइज एक बार जरूर करनी है। बहुत नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, typhoid and cholera are typical example of. Typhoid और कॉलेरा जो है वो किसके उदाहरण हैं? नॉन, इनमें से कोई नहीं, एयर बॉर्न डिसीज है या इन्फेक्टियस डिसीज है या वाटर बॉर्न है। तो यहाँ पर ये जल प्रदूषित रोग हैं, जल के द्वारा होने वाले रोग हैं। जब आप अशुद्ध पानी पीते हैं या अशुद्ध भोजन खाते हैं तो आपको ये रोग होने के चांस ज्यादा रहते हैं। ये दोनों ही रोग बैक्टीरिया के द्वारा होते हैं, बैक्टीरिया के कारण होते हैं। किसके कारण होते हैं? बैक्टीरिया के कारण होने वाले रोग हैं। और ये किसके कारण होते हैं, कौन सा बैक्टीरिया है? तो टाइफाइड का जो बैक्टीरिया उसका नाम है साल्मोनेला टाइफी। साल्मोनेला टाइफी नाम का एक बैक्टीरिया है जिसकी वजह से टाइफाइड रोग होता है। कॉलेरा किससे होता है? तो विब्रियो कॉलेरी, विब्रियो कॉलेरी नाम का एक जीवाणु है जिसकी वजह से कॉलेरा रोग आपका होता है। कौन सा है? Vibrio cholerae. अब यहाँ एक बहुत ही फेमस यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि टाइफाइड में कौन सा टेस्ट किया जाता है। टाइफाइड में जो टेस्ट किया जाता है उसका नाम है विडाल परीक्षण या विडाल टेस्ट जिसे कहा जाता है, जो आपसे बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि टाइफाइड में कौन सा टेस्ट किया जाता है, तो विडाल परीक्षण, ठीक है। क्वेश्चन है नेक्स्ट कि malaria is a disease which affects the. Malaria रोग जो है वो किसे प्रभावित करता है हमारे शरीर में? हार्ट को, लंग्स को, स्प्लीन को या किडनी को? तो पहली बात तो आपको पता होना चाहिए कि मलेरिया रोग जो है वो किसके कारण होता है। तो मलेरिया रोग जो है वो एक प्रकार का प्रोटोजोआन रोग है, एक प्रकार का प्रोटोजोआन रोग है जिसका नाम है आपका प्लाज्मोडियम।
प्लाज्मोडियम के कारण ये रोग आपका होता है, लेकिन इसका वाहक कौन है, कैरियर कौन है, कौन इसे लेके आता है? तो वो एक मच्छर है, फीमेल एनाफिलीज मच्छर। फीमेल एनाफिलीज नाम का एक मच्छर है जो इसे लेके आता है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। बात करते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा, तो वो आपका स्प्लीन। स्प्लीन से क्वेश्चन Bsc Nursing में पूछा जा चुका 2023 में पूछा गया था, स्प्लीन को किसका कब्रिस्तान कहा जाता है? तो इसे आरबीसी, आरबीसी का ग्रेव यार्ड भी कहा जाता है। आरबीसी का ग्रेव यार्ड या कब्रिस्तान के नाम से भी इसे जाना जाता है। किसे? स्प्लीन, जिसे प्लिया कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, एडिस स्प्रीड्स थ्रू। एडिस जो है वो कैसे फैलता है, किसके कारण फैलता है? पहली बात तो आपको एडिस की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। तो इसकी फुल फॉर्म है acquired dis acquired immuno deficiency syndrome. Acquired immuno deficiency syndrome, ये इसकी फुल फॉर्म है। ये रोग होता किसकी वजह से? तो यह रोग जो आपका है वो एचआईवी वायरस के कारण होता है। एचआईवी वायरस जो है वो किस प्रकार का वायरस है? तो ये सिंगल स्ट्रैंड आरएनए है। इसमें जो आनुवंशिक पदार्थ होता है, जेनेटिक मटेरियल होता है, वो सिंगल स्ट्रैंड आरएनए होता है आपका, ठीक है। इसमें कौन सा परीक्षण किया जाता है तो ये भी आपसे पूछा जाता है। इसमें जो टेस्ट किया जाता है वो आपका एलिसा टेस्ट, एलिसा नाम का एक टेस्ट है जो इसमें किया जाता है, जिसकी फुल फॉर्म है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। ये इसमें टेस्ट आपका किया जाता है किसमें? एड्स रोग में। तो ये रोग होता किसकी वजह से? बैक्टीरिया नहीं, प्रोटोजोआ नहीं, फंजाई नहीं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, वायरस के कारण होने वाला रोग है। एड्स जो रोग है वो किसके थ्रू फैलता है? तो वायरस के कारण यानी विषाणु के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, on kidney failure blood is purified by. जो किडनी में, जब किडनी आपकी फेल हो जाती है तो उसमें ब्लड को प्यूरिफाई करने के लिए क्या किया जाता है? डायलिसिस किया जाता है, बायोप्सी किया जाता है, या एंजियोस्पर्म, या इनमें से कोई नहीं। देखो बायोप्सी जो शब्द है ये कैंसर से संबंधित है आपका, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। कैंसर में जब उसका इलाज किया जाता है, सर्जरी की जाती है तो उसमें बायोप्सी की जाती है आपकी, तो ये तो आपका हो जाएगा। लेकिन किडनी में क्या किया जाता है? तो डायलिसिस किया जाता है। क्या किया जाता है? डायलिसिस, जो दो महीने के लगभग दो महीने के बाद होती है, एक बार कराने के बाद दो महीने के बाद आप करा सकते हैं इसे। तो राइट आंसर जो आपका होगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a healthy person is a BP is. एक स्वस्थ मनुष्य जो है उसका बीपी कितना होना चाहिए? एक से बीस, एक सौ अस्सी एम एम एच जी या अस्सी बटे एक सौ बीस या इक्यासी, एक सौ बीस या एक सौ बीस अस्सी। तो यहाँ पर देखो राइट आंसर जो आपका होगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ डी राइट होगा, एक से बीस अस्सी होना चाहिए। और वो भी क्या एम एम एच जी भी आपको मरकरी, ये भी आपको याद रखना है। कभी कभार एच जी में ही वो कंफ्यूज कर देते हैं आपको कि यहाँ एच जी होगा या कोई ए यू होगा, दूसरा आपको नाम दे दिया जाए ए जी दे दिया जाएगा, तो ये एच जी होता है, मरकरी में मापा जाता है। अब यहाँ पर 120 क्या है ये पर, तो 120 जो आपका है वो सिस्टोलिक प्रेशर है, और 80 क्या है, तो ये डायस्टोलिक प्रेशर आपका है। 80 जो है वो क्या है, डायस्टोलिक प्रेशर, जबकि 120 क्या है, सिस्टोलिक प्रेशर है। बीपी को नापा किससे जाता है, तो एक यंत्र होता है आपका, उपकरण होता है स्पेग्नोमेनोमीटर। स्पेग्नोमेनोमीटर नाम से एक यंत्र आता है जिससे आपका बीपी मापा जाता है। तो राइट आंसर जो आपका होगा वो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, ठीक है। और इस प्रकार के क्वेश्चन यदि आप लोग और भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, इससे बेहतरीन क्वेश्चन आपको नेक्स्ट क्लास में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा body temperature of a normal person. इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में आप सभी स्टूडेंट्स बताएंगे और ये भी बताएंगे कि आज की क्लास आपको कैसी लगी, जिससे हम आगे की क्लास आपके लिए और लेके आए। जितना ज़्यादा इस वीडियो पर प्यार मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा, नेक्स्ट वीडियो उतनी ही आपको बेहतरीन देखने को मिलेगी। आपके कमेंट्स जब देखते हैं तो दिल को बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि हाँ मैम ऐसी क्लास आप आगे भी लेके आइएगा। तो आपको इस प्रकार की क्लास आगे भी देखने को मिलती रहेंगी। आप चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर एक बार जरूर करिएगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, जय हिंद।